नमस्कार पशुपालक भाइयों, मैं नरेश कुमार। मैं आज फिर से एक वीडियो लेकर आया हूँ जो Lumpy Skin Disease के बारे में है। इस बीमारी के अंदर मैंने पिछली बार भी दो तीन वीडियो बनाई थी, जिसके अंदर मैंने बताया है कि ये कैसे फैलती है और कैसे नहीं, क्या इसके उपाय है, क्या रोकथाम करनी चाहिए। आज मैं दोबारा इस इस बीमारी के ऊपर एक वीडियो बनाने जा रहा हूँ, ध्यान से सुने। ये बीमारी बहुत ही घातक है। ये देखने में तो हमें नॉर्मल सी लगेगी, जैसे कई पशुपालक भाई क्या सोचते हैं कि ये तो पशुओं के ऊपर हमेशा ही होता है, ये सोच लेते हैं कि ये बीमारी तो पशुओं के ऊपर हमेशा ही हो जाती है, लेकिन वो बीमारी और ये बीमारी में बहुत फ़र्क है। वो क्या होता है कि मक्खियों के कारण होती है, छोटी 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 गांठें होती है, लेकिन इसमें पूरे शरीर के ऊपर बड़े बड़े फफोले से बन जाते हैं जो उभरे हुए नजर आएँगे, जो बहुत ही घातक है। ये होता क्या है कि ये घातक होता तो नहीं है, लेकिन जब ये फूट जाते हैं ना तब भी ये घातक होता है, फिर पशु के मरने की संभावना ज़्यादा रहती है। इस बीमारी की अभी तक कोई वैक्सीन नहीं बनी है, इसका उपाय ही उपचार है। आप जितनी आप पशु के पास सफाई रखोगे उतना ही फ़ायदा है। ये फैलती है जैसे जू हो गई, चिंचड़ हो गए, श्योर हो गए। ये क्या होता है कि एक पशु से दूसरे पशु में आते जाते रहते हैं, तो ये इनके कारण ही ज़्यादातर फैलती है। तो इनके लिए आपको करना क्या है कि आइवरमेक्टिन नाम का एक इंजेक्शन आता है जो सबकट लगता है चमड़ी के अंदर, वो पशुपालक को लगवाना चाहिए ताकि पशुओं को चिंचड़ वगैरह ना हो और ये न फैले। दूसरा, इस बीमारी के अंदर आंखों से पानी आना, पशु चरता नहीं है, इस प्रकार के भी लक्षण दिखाई देते हैं। और जो दूध देने वाले जो पशु होते हैं उसके अंदर दूध उत्पादन भी कम हो जाता है और पशु लंगड़ा कर चलता है, खाना नहीं खाता, कुछ भी डाल दो मतलब उसको इग्नोर करता है पशु उन चीज़ों को। तो इस प्रकार के लक्षण आपको देखने को मिले तो समझ लेना कि ये Lumpy Skin Disease, जिसे लंपी चर्म रोग कहते हैं, वो है। तो सबसे बड़ी बात ये है कि सुरक्षा ही इसका उपाय है। क्या होता है कि हम जितनी ज़्यादा सफाई रखेंगे, मक्खी मच्छर नहीं बैठने देंगे पशु के। और एक इसमें रखना क्या है कि हम ये फैलती है एक दूसरे से, जैसे हमने पशु को हाथ लगाकर दूसरे पशु के हाथ लगा दिया, एक पशु का खाना दूसरे पशु को खिला दिया, पानी जो एक पशु ने पिया वो दूसरे पशु को पिला दिया, तो ये इस प्रकार से एक से एक दूसरे पशु में फैल सकती है। तो इसका भी थोड़ा ध्यान रखें।
और आप इसमें जैसे अपने घरों में छिड़काव भी कर सकते हैं पोटेशियम परमैंगनेट लाल दवा का। जहाँ पर पशु को आप बांधते हो, वहाँ पर आप लाल दवा का छिड़काव कर दें और पशु को भी लाल दवा से ही नहला दें। या नीम का पानी होता है, नीम के पत्ते को गर्म करके उनसे जो पानी निकलता है, उस पानी को से आप पशु को नहला सकते हैं, जिससे काफ़ी मतलब अच्छा रिज़ल्ट रहता है उसका भी। तो आप इस इस बीमारी को ना गंभीर समझे, इसको हल्के में मत ले। तो आप पशु चिकित्सक से संपर्क करें। कोई भी फैसला लेने से पहले आप पशु चिकित्सक से संपर्क करें कि हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं, वो आपको सलाह देंगे। क्या होता है, पैरों में सूजन आ जाता है। पैरों में सूजन नीचे से शुरू होता है और ऊपर तक लगातार चलता है ये सूजन। तो इस बीमारी का ट्रीटमेंट हमें लक्षण देखकर ही करने पड़ते हैं। और जैसे सूजन आ गया तो उस हिसाब से ट्रीटमेंट करना, बुखार आ गई, आँखों से पानी आ रहा है, जैसे एविलिन वगैरह हम लगा सकते हैं इसके अंदर। और मैंने कुछ वीडियो देखी थी जिसमें डी सी आर वगैरह भी बताया हुआ है और एंटीबायोटिक वगैरह। कुछ बोल रहे एंटीबायोटिक नहीं लगानी चाहिए, लेकिन कुछ बोल रहे एंटीबायोटिक लगा सकते हैं आप। तो वो सब अलग अलग लक्षण देख कर ही हमें निर्धारित करना चाहिए हमें क्या लगाना है क्या नहीं। धन्यवाद।